Hello everyone. Today we are going to read the seventh chapter of class 10th from the book Resolution, The Man Who Knew Too Much. आवश्यकता से अधिक जानने वाला व्यक्ति। तो इस कहानी का जो पात्र है एक, जिसका नाम प्राइवेट क्वेल्च है, वो ज़रूरत से ज़्यादा जानता है और ये ज़रूरत से ज़्यादा जानना ही उसके लिए मुसीबत बन जाता है। इस कहानी के लास्ट में वो एक ट्रेनी है, आर्मी की उसकी ट्रेनिंग हो रही है और वो अपने जो ट्रेनर्स हैं, यानी कि जो उसको प्रशिक्षण देते हैं, उन लोगों को भी वो करेक्ट करता रहता है। मीन्स वो भी कोई गलती करते हैं तो उनको भी वो सुधारता रहता है। और उसके जो साथी ट्रेनीज हैं उसको वो, उनको वो क्या करता है, प्रीचिंग करता है, उपदेश देता रहता है। तो इसी वजह से एवरीबॉडी सिक ऑफ हिम, हर एक बंदा उससे परेशान है, तंग है, उससे चिढ़ता है। और लास्ट में इसी वजह से, अपनी इन्हीं हरकतों की वजह से, यानी कि वो अपने आप को सुपीरियर दिखाता है सबसे कि भाई मैं सुपीरियर हूँ, मुझे सबसे ज़्यादा नॉलेज है, हर सब्जेक्ट की नॉलेज है। और यही उसकी जो एक्टिविटी है, यही उसकी जो बात है, बाकी लोगों को पसंद नहीं आती है। और इस चैप्टर के अंत में उसे एक पनिशमेंट दिया जाता है। अब वो पनिशमेंट क्या है, सज़ा क्या है, ये तो हम चैप्टर को रीड करके ही पता लगा सकते हैं। तो आओ प्यारे बच्चों, let's move to the chapter. I first met Private Quelch at the training depot. ये जो कहानी का नैरेटर है, जो राइटर है, वो कह रहा है I first met Private Quelch at the training depot. मैं प्राइवेट क्वेल्च से मिला कहाँ पे? ट्रेनिंग डिपो मीन्स जो ट्रेनिंग का सेंटर है। तो ये दोनों के दोनों बंदे हैं, जो यह कहानी का जो राइटर है, नैरेटर है, और जो प्राइवेट क्वेल्च है, ये दोनों क्या है, आर्मी में है और ये ट्रेनिंग सेंटर में है। तो वहाँ पर इनकी फर्स्ट मीटिंग होती है। A man is liable to acquire, a man is liable to acquire his first week of army life together with his uniform, rifle and equipments a nickname. तो यहाँ पर नैरेटर कह रहे हैं कि एक जो आदमी होता है, यानी कि एक बंदा जब फौज में भर्ती हो जाता है तो इज लाइबल टू एक्वायर, तो उसे मिलने की संभावना होती है इन इस फर्स्ट वीक, उसके पहले सप्ताह में ऑफ आर्मी लाइफ। तो उसका आर्मी का जो जीवन होता है, उसका जो पहला वीक होता है, जो भर्ती होकर के जब आर्मी में जाता है, उसकी ट्रेनिंग शुरू होती है, तो उसका पहला जो वीक होता है तो उसमें उसको क्या मिलने की संभावना होती है, उसको यूनिफॉर्म मिलने की संभावना होती है, राइफल मिलने की और कुछ अदर इक्विपमेंट्स उसे मिलते हैं और उसे एक निकनेम भी मिलने की संभावना होती है। ज़रूरी नहीं कि ये पहले ही वीक में दे दी जाए सारी चीज़ें, लेकिन वो कह रहा है कि आपको फर्स्ट वीक में ये चीज़ें मिलने की पॉसिबिलिटीज होती हैं, संभावनाएं होती हैं कि आप वहाँ पर गए, आपको यूनिफॉर्म दे दी, राइफल दे दी, कुछ अदर इक्विपमेंट्स दे दिए और एक निकनेम भी आपको, एक उपनाम भी आपको मिल सकता है वहाँ पे।
Anyone who saw Private Quelch, जो भी, जिस भी बंदे ने प्राइवेट क्वेल्च को देखा या जो उसे देखता था, लैंकी स्टूपिंग, लैंकी का मतलब होता है पतला और लंबा, छरहरा, स्टूपिंग का मतलब झुका हुआ, frowning through horn rimmed spectacles. Frowning का मतलब क्या होता है? देखना होता है। जब हम बोहें सिकोड़ करके देखते हैं तो वो फ्रोनिंग कहलाता है। और हॉर्न रिम्ड स्पेक्टेकल्स का मतलब है जो सींग के, सींग, सींग जैसे मटेरियल के बने हुए, यानी कि सींग के मटेरियल के बने हुए जो मोटी फ्रेम के चश्मे होते हैं वो। तो प्राइवेट क्वेल्च क्या करता था, वो मोटी फ्रेम के सींग के मटेरियल के बने हुए चश्मे पहनता था, उनमें से अपनी बोहें सिकोड़ करके वो देखता था। झुका हुआ था, पतला सा था, लंबा सा था। तो जब उसको कोई देखता था, अंडरस्टूड, उसको ये बात समझ में आ जाती थी why he was known as the professor, कि उसे प्रोफेसर क्यों कहा जाता था। फ्रोनिंग के मतलब को और समझिए थोड़ा सा। फ्रोनिंग का मतलब क्या है कि वो क्या करता था कि वो बहुत ही ज़्यादा विचारात्मक मुद्रा में बोहें सिकोड़ करके देखता था उन स्पेक्टेकल्स में जो मोटी फ्रेम के थे। तो उस, उसकी इस अपीयरेंस को देख करके हर एक कोई भी ये समझ सकता था why he was known as the professor, कि उसे प्रोफेसर नाम क्यों दिया गया था, उसे प्रोफेसर के नाम, नाम से क्यों जाना जाता था। यानी कि उसका एक निकनेम रखा हुआ था और वो था, उसका निकनेम क्या था, प्रोफेसर था। Those who had any doubts on the subject, subject lost them after five minutes conversation with him. अब देखिए, those who had any doubts, किसी को भी कोई भी डाउट था, कोई भी शंका थी, और वो रिगार्डिंग किसी भी सब्जेक्ट की हो सकती थी, यानी कि किसी भी विषय पर यदि किसी बंदे को कोई प्रॉब्लम थी, कोई डाउट थी, कोई शंका थी, संदेह था, तो lost them after five minutes conversation, तो पाँच मिनट के वार्तालाप के बाद ही लॉस्ट हो जाते थे, डिसपियर यानी कि ख़त्म हो जाती थी वो प्रॉब्लम, वो प्रॉब्लम का सोल्यूशन मिल जाता था उस बंदे को। विद हिम, किसके साथ, प्राइवेट क्वेल्च के साथ। तो यहाँ पर नरेटर ये कहना चाह रहे हैं कि अगर किसी बंदे को कोई समस्या होती थी किसी भी सब्जेक्ट के बारे में या किसी भी सब्जेक्ट के रिगार्डिंग, वो प्राइवेट क्वेल्च के पास जाता, पाँच मिनट उससे बात करता और पाँच मिनट में ही प्राइवेट क्वेल्च उस समस्या का सोल्यूशन उसे दे देता था। I remember the first lesson we had in musketry. तो कह रहा है कि मुझे याद है वो जो पहला लेसन जो हमें कहाँ पर मिला था। अब देखो मस्केट्री का मतलब क्या है, जब किसी बंदे को जो राइफल वगैरह की जो ट्रेनिंग दी जाती है, राइफल वगैरह के बारे में जब किसी को बताया जाता है कि भाई इसका क्या काम है, किस तरीके से, ठीक है, ये चलती है और किस तरीके से नहीं चलती है, तो आप ये कह सकते हैं जो राइफल चलाने की जो ट्रेनिंग होती है तो यहाँ पर ये कह रहा है कि जब हमें राइफल चलाने की ट्रेनिंग दी जा रही थी तो उस समय जो पहला लेसन था वो मुझे याद है। ये कह रहा है नरेटर, क्या I remember the first lesson, मुझे वो पहला लेसन, फर्स्ट लेसन, पहला पाठ याद है जो मैं मस्केट्री के दौरान मिला था, यानी कि राइफल चलाने का जो प्रशिक्षण हमें दिया जा रहा था उसके टाइम पर जो पहला लेसन हमें मिला था वो मुझे याद है। We stood in an attentive circle, तो हम लोग खड़े हुए थे। अटेंटिव का मतलब क्या होता है? बिल्कुल सावधान होकर के। सर्किल का मतलब वृत्त बना करके, एक गोल चक्कर गोला सा बना करके, सर्किल बना करके। वाइल अ सार्जेंट, सार्जेंट एक पोस्ट होती है आर्मी में जिसे हवलदार कह देते हैं हम लोग। तो we stood in attentive circle while a sergeant, तो कह रहा है कि हम लोग जो थे सावधान और एक गोला बना करके, सर्किल बना करके खड़े हुए थे जब एक सार्जेंट, और वो सार्जेंट का अपीयरेंस बता रहा आगे, a man as dark and sun dried as raisins. Raisins का मतलब होता है मुनक्के या किशमिश जो होती हैं। एक आदमी वो सार्जेंट का अपीयरेंस क्या है, सार्जेंट ऐसा था, इतना वो काला, एज एज डार्क, इतना काला था, डार्क था, एंड सन ड्राइड, और ऐसा था जैसे धूप में सूख गया हो, जैसे रेजिन्स होते हैं, यानी कि वो इतना काला था और इतना ज़्यादा वो सूखा हुआ था जैसे रेजिन्स होते हैं। तो ये उसका अपीयरेंस दिया गया कि किस तरीके का वो सार्जेंट जो हवलदार था वो लग रहा था। तो यहाँ पर नरेटर कह रहे हैं भाई we stood in attentive circle, हम सावधान होकर के अटेंशन में बिल्कुल और सर्किल बना करके खड़े हुए थे। जब एक सार्जेंट जो बिल्कुल रेजिन्स की तरह लग रहा था, wearing north west frontier ribbons, frontier का मतलब होता सीमा, रिबन्स का मतलब होता है जैसे आर्मी वाले पुलिस वाले जो फीते वगैरह लगाते हैं, ठीक है। तो वेयरिंग वो पहने हुए था, उसकी जो ड्रेस उसने यूनिफॉर्म जो पहन रखी थी अपनी आर्मी की नॉर्थ वेस्ट सीमा की, उस पर रिबन लगे हुए थे, यानी कि उस पर फीते लगे हुए थे। Described the mechanism of a service rifle, और उसने क्या किया, हमें सर्विस राइफल के बारे में, उस यानी कि सर्विस राइफल के मैकेनिज्म के बारे में हमें बताया, उसके कल पुर्जों के बारे में हमें बताया, उसकी प्रक्रिया के बारे में हमें बताया। द मजल वेलोसिटी और स्पीड, वेलोसिटी का मतलब भी स्पीड ही होता है, और मजल क्या होता है, मजल का मतलब होता है जो राइफल की नली के ऊपर का खुला मुंह होता है, ठीक है, राइफल की नली के ऊपर के ऊपर का जो खुला मुंह होता है वो कहलाता है muzzle. The muzzle velocity और speed at which the bullet leaves the rifle, he told you, he told you उसने तुम्हें बताया। और क्या बताया कि जो स्पीड, जो वेलोसिटी या स्पीड होती है एक बुलेट की, एक गोली की, जब वो राइफल के मुंह से निकलती है तो एक स्पीड होती है गोली की, जब वो राइफल के मुंह से निकलती है, उसने तुम्हें बताया is well over two thousand feet per second, तो वो कितनी होती है, दो हज़ार फीट से ज़्यादा पर सेकंड की स्पीड उसकी होती है, यानी कि 2000 फीट से ज़्यादा वो इतनी दूरी नाप सकती है, मेजर कर सकती है पर सेकंड, एक सेकंड में इतनी ज़्यादा उसकी रफ्तार होती है। अ वॉइस इंटरप्टेड, तो एक उसके बाद फिर क्या होता है, एक वॉइस इंटरप्टेड, एक आवाज़ हमें इंटरप्ट करती है, यानी कि एक आवाज़ हमें टोकती है, रोकती है। 2440 feet per second, it was the professor. अब देखिए यहाँ पर जो है ये चीज़ बता रहा था उनका सार्जेंट उनको बता रहा था, लेकिन बीच में किसी ने इंटरप्ट कर दिया, बीच में किसी ने रोका, और वो रोका किसने था? It was the professor. वो प्रोफेसर था, मीन्स वो प्राइवेट क्वेल्स था, और उसने क्या बोला, यही उसकी हैबिट थी, वो इंटरप्ट करता था चीज़ों को, करेक्ट करता था चीज़ों को, और उसने बोला two thousand four hundred and forty and forty feet, यानी कि टू थाउजेंड दो हज़ार चार सौ और चालीस फीट पर सेकेंड इतनी है। उसने बिल्कुल एग्जैक्ट जो है उसका मेजरमेंट करके सारा एग्जैक्ट उसने एक आइडिया दे दिया। आइडिया क्या आप ये कह सकते हैं, बिल्कुल एग्जैक्ट उसने बता दिया है। It was the professor, और ये कौन था? ये प्रोफेसर था। That's right, the sergeant said without enthusiasm and went on lecturing. That's right, बिल्कुल सही, सार्जेंट ने कहा बिना किसी जोश खरोश के, एंड वेंट ऑन लेक्चरिंग, और वो लेक्चर देता रहा, अपना व्याख्यान था उसे जारी रखा। When he had finished, लेकिन जब उसने समाप्त कर लिया अपना lecture, he put questions to us, उसने हमसे सवाल जवाब किए, and perhaps in the hope of revenge, और शायद बदले की भावना से, रिवेंज मीन्स बदला ही होता है। He turned his questions again and again to the professors, उसने बार बार अपने सवालों का रुख किसकी तरफ मोड़ दिया? प्रोफेसर की तरफ। यानी कि जब अपना लेक्चर ख़त्म कर लेता है, अब वो हमसे क्वेश्चंस पूछता है, और ज़्यादा क्वेश्चंस किसने पूछे उसने, किससे पूछे? प्राइवेट क्वेल से पूछे, यानी कि उस प्रोफेसर से पूछे। The only result was to enhance the professor's glory, लेकिन इसका परिणाम क्या निकला? इसका परिणाम ये था कि वो प्रोफेसर की शान को, ग्लोरी को बढ़ा रहा था, क्योंकि प्रोफेसर इंटेलिजेंट था, वो हर एक सवाल के जवाब दिए जा रहा था। टेक्निकल डेफिनेशंस, जैसे जो परिभाषाएं हैं, तकनीकी परिभाषाएं हैं, the part of the parts of the rifle, rifle के कौन कौन से हिस्से हैं, पार्ट्स हैं, इट्स यूज एंड केयर, इसका यूज क्या है, प्रयोग क्या है, रख रखाव इसका कैसे किया जाता है। He had them all by heart, ऐसा लग रहा था कि जैसे जैसे उसने इन सब चीज़ों को कंठस्थ कर रखा था, यानी कि उसको ये सारी चीज़ें याद थी। ये क्वेश्चन जो थे जो सार्जेंट था उसने पूछे, इसने उन सब का जवाब दे दिया और इस तरीके से दिया जैसे कि इसको कंठस्थ याद हो सारी की सारी चीज़ें। The sergeant asked you had any training before तो सार्जेंट ने पूछा, क्या तुमने पहले कोई ट्रेनिंग ली है इस बारे में? The professor answered with a phrase that was to become familiar to all of us तो प्रोफेसर ने, यानी कि प्राइवेट क्वेल्च ने आंसर दिया विद अ फ्रेज एक वाक्यांश के साथ, एक फ्रेज के साथ। और वो जो फ्रेज थी that was to become familiar to all of us वो हम सब लोगों के लिए परिचित होने वाली थी फैमिलियर होने वाली थी। नो सार्जेंट तो क्या कहा उसने? नहीं sergeant it's all a matter of intelligent reading ये सारा का सारा जो परिणाम है, जो मैटर है, ये किसका है? इंटेलिजेंट रीडिंग का है। यानी कि ध्यानपूर्वक पढ़ने की बात है सारी, बस और कुछ नहीं है। मैंने चीज़ों को ध्यान से पढ़ा है। That was our introduction to him और ये हमारा परिचय था उसके साथ। We soon learn more about him जल्दी ही हमें उसके बारे में और बहुत कुछ पता चला। ही सो टू that और सो टू that का मतलब क्या है? सो टू का मतलब है, होता है ध्यान रखना। और वो इस चीज़ का ध्यान रखता था। किस चीज़ का ध्यान रखता था? कि हमें उसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा पता चले। He meant to get on meant to का मतलब होता है लॉन्ग इच्छा रखना। और गेट ऑन का मतलब होता है सफलता प्राप्त करना। तो he meant to get on he told us he told us उसने हमें बताया कि वो इच्छा रखता था सफलता प्राप्त करने की। मीन्स उसने हमें बताया था कि वो सफलता प्राप्त करना चाहता था। He had brains उसमें बुद्धिमत्ता थी, वो बुद्धिमान था। He was sure to get a commission before long before long का मतलब होता है जल्दी ही। उसको पक्का विश्वास था कि वो जल्दी ही कमीशन हासिल कर लेगा मीन्स वो जल्दी ही अधिकारी बन जाएगा। एज अ फ़र्स्ट स्टेप प्रथम चरण में he meant to get a stripe प्रथम चरण में उसकी इच्छा थी स्ट्राइप हासिल करने की। यानी कि जो पुलिस वाले, फौज वाले जो आपने देखा है स्ट्राइप लगाते, फीते लगाते हैं, वो पहले चरण में वो वही हासिल करना चाहता था। In pursuit of his ambition तो उसकी जो महत्वाकांक्षा थी उसको पूरा करने के लिए ही वर्कड हार्ड उसने मेहनत की। He we had to give him credit for that और क्रेडिट का मतलब किसी को श्रेय देना, यहाँ पर उसकी तारीफ़ करना। और कह रहा इस चीज़ के लिए हमें उसको श्रेय देना पड़ा, उसकी प्रशंसा करनी पड़ी। He borrowed training manuals training manuals वो बुक्स होती हैं जिनमें ट्रेनिंग के बारे में आ, लिखा हुआ होता है। तो ही बोरोड वो उधार लेता था ट्रेनिंग मैनुअल्स वो पुस्तिकाएँ वो बुक्स जिनमें ट्रेनिंग के बारे में लिखा होता था। And stayed up late at night reading them और रातों रात रात भर जगता रहता था वो उनको पढ़ता रहता था। ही बेजर्ड द इंस्ट्रक्टर्स With questions. Badgered the instructors का मतलब होता है, विद क्वेश्चंस का मतलब ये होता है जो इंस्ट्रक्टर्स थे, जो ट्रेनर्स थे, उन पे क्वेश्चंस की बौछार कर देना, उनको तंग कर देना बार बार उनसे क्वेश्चंस पूछ पूछ के। तो वो यही करता था, जो ट्रेनर्स थे उन पे क्वेश्चंस की बौछार कर देता था, उनको तंग कर देता था पूछ पूछ के। ही ड्रिल्ड, ड्रिल्ड का मतलब था प्रैक्टिस करना, अभ्यास करना। He drilled with enthusiasm and on route marches, वो बड़े जोश के साथ, खरोश के साथ ड्रिल किया करता था, जील के साथ, पूरी उमंग के साथ। एंड ऑन रूट मार्चेज, और जो हमारे रूट मार्चेज होते थे, जो कवायद होती थी, he was not only miraculously tireless, वो ना केवल अद्भुत रूप से, ठीक है, हैरान कर देने वाली टायरलेस था उसके अंदर, यानी कि उसके अंदर कोई थकान नहीं थी, बट इनफ्यूरिएटेड अस, लेकिन वो हम लोगों को नाराज़ भी कर देता था, इन्फ्यूरिएट कर देता था। All with his horrible heartiness, उसकी जो भयानक, उसका जो हार्टीनेस था, जो उसका उत्साह था, यानी कि वो जब रूट मार्च होता था तो उस पर थकता नहीं था, बिना थके और जोश के साथ वो चलता था, ड्रिल जोश के साथ करता था। और जो उसका टायरलेस, जो उसका एटीट्यूड था, उसकी वजह से ये जो बाकी लोग थे कहीं ना कहीं लेजी होंगे ये, तो ये इन्फ्यूरिएट हो जाते थे, ये नाराज़ हो जाते थे उससे कि ये इतना ज़्यादा क्यों करता है, ठीक है। लेकिन उसका तो भैया जो उत्साह था, जो उसका जोश था, वो बहुत ज़्यादा था और इनको बड़ा डरावना हॉरिबल लगता था वो। What about a song chaps, एक तो कभी कभार हम कहते हैं ना कि गाना हो जाए भाई एक, what about a song chaps, ठीक है। What about antakshari, antakshari खेलें भाई, अंताक्षरी के बारे में क्या ख्याल आप लोगों का, तो what about antakshari. What about movie, अरे मूवी वगैरह देखने के बारे में क्या कहते हो। तो इस तरीके से आप इतनी ड्रिल कर रहे हो, इतनी आप रूट मार्च कर रहे हो, और उसके बीच में या उसके एंड होने के बाद आप अपने साथी लोगों से कहते हो what about a song chaps. Chaps का मतलब जो साथी लोग होते लोग होते हैं, अरे दोस्तों साथियों गाना हो जाए एक। Is not greeted politely at the end of thirty miles. तो राइटर कह रहे हैं तीस मील की रूट मार्च करने के बाद, तीस मील का रूट मार्च करने के बाद इस तरीके की जो बात को ना उसको पोलाइटली ग्रीट नहीं किया जा सकता, मतलब उसकी तारीफ नहीं की जा सकती। तो ये चीज़ क्या करते थे, इनको नाराज़ कर देते थे, इनको पसंद नहीं आती थी क्योंकि वो थके होते थे। His salute at the pay table was a model, model का मतलब नमूना, टू बिहोल्ड, बिहोल्ड का मतलब देखना। तो उसका जो सैल्यूट था एट द पे टेबल, जो वेतन वाली टेबल होती थी, जो पे टेबल होती थी, उस पर इसका जो सैल्यूट था वो देखने लायक नमूना था।
When officers were in sight, जब ऑफिसर्स दिखाई दे जाते थे, he would swing his skinny arms, तो वो अपनी जो स्किनी आर्म्स का मतलब जो उसका दुबला पतला जो हाथ था उसको लहराता था, and march to the canteen, और कैंटीन की तरफ जाता था, लाइक अ गार्ड्समैन। गार्ड्समैन का मतलब यहाँ पर है ब्रिटिश सेना का सिपाही। तो उसकी तरह वो, उसकी तरह वो करता हुआ, अपने हाथों को हिलाता हुआ, मार्च करता हुआ वो किस किधर चला जाता था, कैंटीन की तरफ चला जाता था। And day in and day out, day in and day out का मतलब है प्रत्येक दिन लंबे समय तक। तो and day in day out he lectured to us in his droning. Droning का मतलब होता है धीमी और भिन भिनाती हुई। रिमोर्सलेस, रिमोर्सलेस का मतलब होता है निष्ठुर, वॉइस का मतलब आवाज़ होता है। तो वो क्या करता था, यानी कि उसकी ये, आ, उसकी कहानी क्या थी, उसकी कहानी ये थी कि वो प्रत्येक दिन लंबे समय तक, he lecture to us in his droning remorseless voice, तो अपनी धीमी भिन भिनाती और निष्ठुर आवाज़ में हमें लेक्चर देता रहता था, प्रीचिंग करता रहता था, ऑन एवरी एस्पेक्ट, हर पहलू पर, ऑफ ह्यूमन नॉलेज, मानवीय ज्ञान के हर पहलू पर हमें लेक्चर हमें देता रहता था। At first we had a certain respect for him, but soon we lived in hor in terror of his approach. Of his approach का मतलब जैसे ही वो आता था। तो एट फर्स्ट कह रहा है कि शुरुआत में तो हमारे, हमारे मन में उसके लिए कुछ रिस्पेक्ट थी, इज्जत थी, लेकिन जल्दी ही हम लोग जो है ना डर में रहने लगे। जैसे हम उसको देखते थे, वो जैसे हमारी तरफ आता था, हमें थोड़ा डर लगने लग जाता था। We try to hit back at him with clumsy sarcasm. Clumsy का मतलब बेढंगा होता है, यहाँ पर क्लमजी का मतलब भद्दे। तो ये राइटर कह रहा है कि we try to hit back at him, जैसे कभी कभार आप किसी को हिट बैक करते, वापस आप उसको कुछ ताने वाने मारते हैं, ठीक है, इस तरीके की बात कह करके उसको आप थोड़ा दबाने की कोशिश करते हैं, सप्रेस करने की कोशिश करते हैं। तो we try to hit back at him with clumsy sarcasm and practical jokes. तो कह रहा है कि हम अपने भद्दे तानों व शरारतों से हम क्या करते थे, उसको हिट बैक करते थे। द प्रोफेसर स्कैर्सली नोटिस्ड, लेकिन जो प्रोफेसर था, प्राइवेट क्वेल्स था, स्कैर्सली का मतलब हार्डली, बेयरली, वो इस चीज़ को मुश्किल से ही नोटिस करता था, इस पर मुश्किल से ही ध्यान देता था कि हम लोग उसका मजाक उड़ाते थे। He was too busy working for his stripe, वो तो अपने स्ट्राइप के लिए काम करने के लिए, काम करने में बहुत ज़्यादा व्यस्त था, यानी कि ज़रूरत से ज़्यादा व्यस्त था। तो यहाँ पर वो ये कहना चाह रहा है कि वो अपने जो उसका टारगेट था उसको लेकर के वो बहुत ज़्यादा बिजी रहता था, वो इनकी बातों पर ध्यान ही नहीं देता था।
Each time one of us made a mistake the professor would publicly correct him. तो जब भी हम में से कोई गलती करता था, यानी कि प्रत्येक समय जब भी हम में से किसी ने कोई गलती की तो प्रोफेसर क्या करता था, वो हमें सार्वजनिक रूप से हमारी जो गलतियाँ थी उनको करेक्ट करता था, उनको सही करता था। Whenever one of us shone the professor outshone him. तो शोन का मतलब यहाँ पर है आउट स्मार्ट करना, यानी कि ज़्यादा चालाकी दिखाना, होशियार बनना। तो कह रहा है, नैरेटर बता रहा है कि जब भी हम में से कोई ज़्यादा तेज बनने की कोशिश करता था, होशियार बनने की कोशिश करता था, आउट स्मार्ट करने की कोशिश करता था प्रोफेसर को, तो प्रोफेसर उसे ही आउट स्मार्ट कर देता था, यानी कि प्रोफेसर उससे भी ज़्यादा होशियार बन जाता था। When after hard morning work cleaning out our heart hut we listened in silence to the orderly officer's praise, the professor would break out with a ringing dutiful beaming. <clears throat> अब देखिए यहाँ समझिए, नरेटर कह रहा है कि when after a hard morning's work, कह रहा है कि जब हम सुबह अपना काम करते थे और उसमें बहुत मेहनत लगती थी हमें, तो जब हम बहुत मेहनत करके अपना सुबह का काम करते थे, जैसे कि क्या करते थे वहाँ पे, अपनी जो हट थी, अपनी जो बैरक थी, उसकी साफ़ सफाई करते थे, क्लीनिंग करते थे। उसके बाद इनका जो अर्दली ऑफिसर था उसकी प्रेज इनको सुनने को मिलती थी। ये चुपचाप रहते थे और वो इनकी तारीफ़ करता था। तो ये कहता है कि हम लोग बिल्कुल शांत रह करके उसकी तारीफ़ को सुनते थे। लेकिन जब ये तारीफ़ को, इनकी प्रेज को सुनते तो उसमें प्रोफेसर क्या करते थे, professor would break out with a ringing dutiful beaming. तो रिंगिंग ड्यूटीफुल का मतलब होता है कर्तव्य भावना से ओतप्रोत होना, जो ड्यूटी की जो फीलिंग होती है ना उससे ओतप्रोत हो जाना, वो कहलाता है रिंगिंग ड्यूटीफुल। और बीमिंग का मतलब होता है मुस्कुराते हुए। तो वो अर्दली ऑफिसर इनकी प्रेज करता था, ये उसको शांति से सुनते थे। अपनी मॉर्निंग की क्लीनिंग के बाद उसमें प्रोफेसर क्या करते थे, ब्रेकआउट का मतलब बोलना होता है, तो वो एक ड्यूटी की जो उसकी कर्तव्य की जो उसकी भावना थी उससे ओत प्रोत होकर के वो बोलता था। बीमिंग मुस्कुराते हुए, thank you sir, sir धन्यवाद आपका। And how superior, how condescending, ठीक है, condescending he was, how and how superior, कितना ज़्यादा सुपीरियर, सुपीरियर आप समझते हैं जो अच्छा होता है। एंड how condescending, और कॉन्डेसेंडिंग का मतलब होता है शिष्ट, लेकिन वो बंदा जो अपने आप को सुपीरियर दिखाने की कोशिश करे दूसरों से कि मुझे, मुझे ज़्यादा नॉलेज है, ठीक है, I am better than others, मैं दूसरों से ज़्यादा हूँ, या I am superior to others, मैं दूसरों से ज़्यादा जानता हूँ। तो इस टाइप का बंदा था।
It was always, और ये हमेशा ही रहता था, ये कहानी हमेशा की थी। Let me show you old fellow, वो हमेशा दूसरों को कहता रहता था कि let me show you old fellow, hey old fellow, मैं तुम्हें दिखाता हूँ, मैं तुम्हें बताता हूँ। और no you will ruin your rifle that way old man, और वो कहता था कि ए ओल्ड मैन, तुम इस तरीके से अपनी राइफल को र्यून कर दोगे, बर्बाद कर दोगे। कहने का मतलब है दूसरे जब कोई काम करते थे तो वो इंटरप्ट करता था और वो कहता था काम को ऐसे मत करो, काम को इस तरीके से करो, लाओ मैं बताता हूँ तुम्हें कैसे करना है काम। तो ये उसकी एक हैबिट थी और इसी वजह से सारे के सारे जो लोग थे वो उससे इरिटेशन फील करते थे, चिढ़ते थे उससे। We use to pride we use to pride ourselves on aircraft recognition. Aircraft recognition का मतलब है कि जो इनको एयरक्राफ्ट, जो प्लेन्स थे, उनकी जो इनको रिकग्निशन थी, पहचान थी, उस बात को लेकर के ये सारे के सारे जो लोग थे, नैरेटर के जो साथी थे, कॉलीग्स थे, वो क्या करते थे, वो अपने ऊपर एक गर्व फील करते थे, यानी कि अपने आप अब वो they were proud of that, उस चीज़ का अपने आप उनको प्राइड था उस चीज़ का। Once out for a walk, एक बार घूमते समय, टहलते समय, we heard the drone, drone का मतलब जो धीमी आवाज़ होती है, we heard the drone of a plane, तो हमने एक प्लेन की धीमी सी आवाज़ सुनी। जब आपने देखा है कि प्लेन जब बहुत ज़्यादा हाइट पर उड़ रहा होता है तो आवाज़ बड़ी धीरे आती है, उसकी तेज़ नहीं आती है। We heard the drone of a plane flying high overhead, तो कह रहा है कि जब हम लोग एक बार वॉक कर रहे थे तो वॉक करते समय, टहलते समय हमने एक धीमी सी आवाज़ सुनी हमारे सर के ऊपर से प्लेन के उड़, उड़ने की। None of us could even see it, हम में से कोई भी इसे देख भी नहीं पाया। It in the glare of the sun, सूर्य की चमक की वजह से, क्योंकि दिन का टाइम था, सूर्य चमक रहा था, तो उसकी वजह से वो प्लेन हमें दिखाई नहीं दिया, हमें से कोई नहीं देख पाया उसे। Without even a glance upward, glance का मतलब भी देखना होता, अपवर्ड मीन्स ऊपर। द प्रोफेसर अनाउंस्ड, और बिना ऊपर देखे हुए प्रोफेसर ने अनाउंस किया, घोषणा की। प्रोफेसर ने कहा, देखिए वो नैरेटर क्या कह रहा है कि हम कोई भी उस प्लेन को नहीं देख पाए क्योंकि सूर्य की चमक बहुत तेज़ थी, ग्लेयर ज़्यादा थी। लेकिन जो प्रोफेसर था उसने ऊपर देखा भी नहीं, लेकिन उसने कहा बिना देखे ही, that of course is a North American Harvard trainer, यानी कि उसने बिना उसको देखे हुए उस प्लेन का मात्र उसकी आवाज़ से बता दिया कि वो कौन सा प्लेन है। तो वो कह रहा है कि that of course, निसंदेह वह इज है a North American Harvard trainer, उस प्ले, उस प्लेन का नाम बताया उसने कि ये प्लेन है वो।
It can be unmistakably identified, और आगे वो कहता है कि it can be unmistakably identified, और इसको आइडेंटिफाई किया जा सकता है, पहचाना जा सकता है बिना गलती किए हुए, by the harsh engine note, इसकी जो कर्कश आवाज़ है, इंजन की नोट का मतलब आवाज़, आवाज़, ठीक है, तो इसकी जो कर्कश आवाज़ है इंजन की, उसकी वजह से इसको बिना गलती किए हुए पहचाना जा सकता है। यानी कि वो ये कहना चाह रहा था उसकी तरफ देखने की ज़रूरत नहीं है, उसकी आवाज़ इतनी ज़्यादा कर्कश है, उसका इतना ज़्यादा श्रिल साउंड है, हार्श साउंड है कि आप उसकी आवाज़ से उसको पहचान सकते हो, उसको आइडेंटिफाई कर सकते हो। Due to the high tip, और वो उसकी कर्कश जो आवाज़ है, जो उसका हार्श साउंड है, नोट है, वो किसकी वजह से है? Due to the high tip. Tip का मतलब क्या होता है? जो नोकदार अग्रभाग होता है, आगे का जो भाग होता है नोकदार, वो टिप कहलाता है। और tip speed of the air screw, air screw का मतलब क्या होता है? पंखा होता है। प्लेन का जो संचालक पंखा होता है वो कहलाता है एयर स्क्रू। कह रहा है due to the high tip, high tip speed of the air screw, वो जो पंखा है उसकी जो हाई स्पीड है उसकी वजह से ये जो इतना कर्कश साउंड करता है, इतना जो ज़्यादा साउंड करता है, उसकी वजह से आप, आप इसको बिना गलती किए हुए पहचान सकते हो। What could a gang of louts like us do with a man like that? तो लाउट्स का मतलब यहाँ पर नैरेटर कह रहा है अनसिविलाइज्ड, असभ्य लोग। कह रहा है कि हमारे जैसे जो असभ्य लोग थे उस ऐसे महान आदमी के साथ क्या कर रहे थे। हालांकि ये कमेंट कर रहा है, none of us will ever forget the drowsy summer afternoon which was such a turning point in the professor's life. लेकिन आगे फिर एक इंसिडेंट बता रहा है जो प्रोफेसर के लाइफ में एक टर्निंग पॉइंट साबित हुई, एक बड़ा मोड़ साबित हुई। और कौन सी थी? कह रहा है none of us will ever forget, हम में से कोई भी नहीं भूल पाएगा। The drowsy summer afternoon, एक दिन की बात कर रहा है, बिल्कुल ऊँघने वाला समर आफ्टरनून का टाइम था, समर का टाइम, समर सीजन था, दोपहर का समय था, और ड्रोजी फीलिंग आ रही थी उनको, यानी कि ऊँघने वाला, नींद से आ रही थी उन लोगों को। Which was such a turning point in the professor's life, और वो एक दिन ऐसा था जब प्रोफेसर के जीवन में एक बड़ा मोड़ साबित हुआ, एक टर्निंग पॉइंट साबित हुआ। We were sprawling contentedly, content का मतलब क्या होता है? सेटिस्फाइड होता है, संतुष्ट होता है। तो स्प्रॉल का मतलब होता है जब आप हाथ पैर पसार के बैठ जाते हैं, और कंटेंट का मतलब संतुष्ट होता है। तो कह रहा है कि हम लोग हाथ पैर पसार के और संतोषजनक तरीके से, यानी कि सेटिस्फाई होकर के शांति से हम लोग बैठे हुए थे ऑन the warm grass, गर्म घास पे। वाइल कॉर्पोरल टर्नबुल, अब कॉर्पोरल, कॉर्पोरल टर्नबुल कौन है? ये इनका ट्रेनर है। वो हमें was taking a lesson on the hand grenade, जो हथगोले होते हैं, ठीक है, हैंड ग्रेनेड होते हैं, वो उन पे हमें एक लेक्चर दे रहा था, वो एक लेसन दे रहा था, उनके बारे में हमें पढ़ा रहा था। और हम लोग आराम से अपने हाथ पर पसार के संतोषजनक तरीके से गर्म घास पे बैठे हुए थे।
Corporal Turnbull was a young man, ये बंदा यंग था, जवान था, but he was not a man to be trifled with. Trifled with का मतलब होता है किसी को हल्के में लेना या किसी का मजाक उड़ाना। कह रहा वो ऐसा वो था, एक जवान बंदा था, लेकिन वो ऐसा नहीं था कि हम उसे हल्के में ले सकें या उसके साथ मजाक कर सकें। He had come back from Dunkirk with all his equipments cracked, और वो कहाँ से लौट कर लौटा था? डंकिर्क से लौटा था, अपने सभी इक्विपमेंट्स के साथ, उपकरणों के साथ, करेक्ट उनको सही करवा के, and accounted for. Accounted for का मतलब होता है जब किसी चीज़ को किसी कार्य के लिए उपयोगी बना लिया जाता है, ठीक है, तो वो जो भी उसके इक्विपमेंट्स थे उनको सही करवा के और अपने काम के लिए उपयोगी बना करके उनको वो लेकर के आया था, डंकिर्क से वो लौटा था। And his pet kitten in his pocket, और उसकी पॉकेट में उसकी जो पालतू बिल्ली का बच्चा था वो भी था। किटन मीन्स बिल्ली का बच्चा। He was our hero and we used to tell each other that he was so tough that you could hammer nails into him without his noticing it. He was our hero, वह हमारा हीरो था, नायक था। And we used to tell each other, और हम एक दूसरे को बताया करते थे, बताते थे क्या, that he was so tough, कि वो इतना ज़्यादा रफ एंड टफ था, that you could hammer nails, nails का मतलब कील होती है, कि आप हैमर का मतलब हथौड़ा मारना, वो इतना ज़्यादा रफ एंड टफ था, यानी कि हेल एंड हार्टी था वो, कि यदि आप एक हथौड़े से एक कील भी ठोक दो ना उसकी बॉडी में, उसके शरीर में, इनटू हिम, हिम का मतलब उसकी बॉडी में, विदाउट his noticing it, तो उसको नोटिस भी नहीं करता था, यानी कि उसको कुछ फ़र्क भी नहीं पड़ता, उसको पता भी नहीं चलता कि किसी ने कील ठोक दी मेरी बॉडी के अंदर, इतना ज़्यादा ताकतवर था वो। The outside of a grenade as you can see, तो एक दिन क्या होता है, इस लाइन को समझिए ध्यान से, एक बार कॉर्पोरल टर्नबुल जो है उनको एक लेक्चर दे रहा होता है, हैंड ग्रेनेड के बारे में समझा रहा होता है, तो वो यहाँ पर आप थोड़ा सा समझना पड़ेगा आपको। The outside of a grenade as you can see, Corporal Turnbull was saying, तो कॉर्पोरल टर्नबुल वॉज सेइंग, वो कह रहा था, वो बता रहा था, और क्या बता रहा था, एज you can see, जैसा आप देख सकते हो, द आउटसाइड, ऐसे समझे इसको, the outside of a grenade, grenade का जो बाहरी हिस्सा होता है, इज डिवाइडेड अप, वो बटा होता है, into a large number of fragments, large यानी कि बहुत ज़्यादा टुकड़ों में। तो वो क्या कह रहा है, अपने जो ट्रेनीज हैं उनको ये ट्रेनर जो है टर्नबुल ये क्या बता रहा है कि भाई तुम देख सकते हो, ये देख, देखो मेरे हाथ में ये क्या है, ये ग्रेनेड है, और आप देख सकते हो कि इसका जो बाहरी हिस्सा है, इसका जो बाहर का हिस्सा है वो बहुत सारे टुकड़ों में बटा हुआ है, फ्रेगमेंट्स में बटा हुआ है। टू असिस्ट, और ये टुकड़े क्या करते हैं, असिस्ट करते हैं, हेल्प करते हैं किसकी, सेगमेंटेशंस की। सेगमेंटेशंस का मतलब होता है हिस्सों में बांटना, यानी कि जो ग्रेनेड है उसको जो हिस्सों में बांटा गया है तो उसका ये छोटे-छोटे जो टुकड़े हैं ये उसके असिस्टेंट हैं, ये हेल्प करते हैं उसके सेगमेंट्स बनाने में, उसको अलग-अलग हिस्सों में बांटने में।
तो फिर एक आवाज़ आती है, ये देखो यहाँ से खेल बिगड़ना शुरू होता है किसका, प्रोफेसर का। जब वो ये बता रहा होता है, मान लीजिए एक टीचर पढ़ा रहा होता है और टीचर अब यहाँ से उसने टुकड़ों के बारे में बताया नहीं कि वो उसने कहा कि लार्ज नंबर ऑफ फ्रेगमेंट्स, लेकिन ये नहीं फ्रेगमेंट्स, लेकिन ये नहीं बताया कितने। तो अब पीछे से फिर एक आवाज़ आती है फोर्टी फोर, चौवालीस। ये आवाज़ थी किसकी, ये हमें आगे पता चलेगा, ठीक है। What's that, the corporal looked over his shoulder. तो जो कॉर्पोरल है अपने कंधों के ऊपर से देखता है और कहता है कि क्या है, मतलब उसे समझ में नहीं आता कि फोर्टी फोर क्या है। तो वो कहता है फोर्टी फोर क्या, what is, what's that, forty four segments. तो फिर एक आवाज़ निकल करके आती है, the professor beamed at him. Beam का मतलब होता है मुस्कुराना, हंसना। तो प्रोफेसर कहता है कि सर वो जो सेगमेंट्स जो आप बता रहे हो वो कितने हैं, वो फोर्टी फोर हैं, यानी कि फोर्टी फोर पार्ट्स हैं, उसके हिस्से हैं। और ये बात कह करके प्रोफेसर जो है स्माइल करता है, बीम करता है, किसकी तरफ, टर्नबुल की तरफ। The corporal said nothing. अब जो कॉर्पोरल है तो उसने कहा तो कुछ भी नहीं, बट his bro tightened, लेकिन उसकी जो बोहें थी वो टाइट हो गई, यानी कि ही गॉट एंग्री, गुस्सा हो गया। He opened his mouth to resume. Resume का मतलब होता है किसी चीज़ को रीस्टार्ट कर देना। तो उसने अपना मुंह खोला और अपनी चीज़ को रेज्यूम किया, मतलब उस चीज़ को कैरी ऑन किया, उसने आगे बताना शुरू किया। And by the way corporal, we were all, थोड़ा समझें इस लाइन को, वी वर ऑल थंडरस्ट्रक, हम सब हैरान रह गए, वी वर एस्टोनिश्ड, हम हक्के बक्के रह गए। The professor was speaking again, professor था वो दोबारा बोल रहा था, और वो दोबारा क्या बोल रहा था, अब आइए इस लाइन में, and by the way corporal. तो यहाँ पर नैरेटर कह रहा है कि प्रोफेसर चुप नहीं हुआ, वो फिर बोलता रहा, और हम लोगों को बड़ी हैरानी हुई जब उसने क्या बोला, and by the way corporal, खैर कॉर्पोरल। और आगे की कहानी को हम यहाँ से, shouldn't you have started off, started off का मतलब होता है किसी चीज़ को स्टार्ट करना, शुरू करना, और शुड हैव का मतलब होता है किसी को रियलाइजेशन करवाना पास्ट का, या आप कह सकते हैं किसी को पास्ट की सलाह देना कि भी तुम्हें ऐसा करना चाहिए था। तो कह रहा है कि shouldn't you have started off with the five characteristics of the grenade. तो वो कह रहा है कि बाय द वे कॉर्पोरल, एक बात बताइए आप, क्या आपको इस ग्रेनेड को जो आप हमें लेसन दे रहे हैं, क्या आपको इसकी पांच जो विशेषताएं हैं उस पॉइंट से, यानी कि वहाँ से आपको हमें बताना शुरू नहीं करना चाहिए था? एक क्वेश्चन अराइज कर दिया गया, क्वेश्चन मार्क लगा दिया गया है, मतलब जो आप हमें बता रहे हो वो आप सही बिंदु से नहीं बता रहे हो। आपको पहले क्या बताना चाहिए था, इसकी जो फाइव करेक्टरिस्टिक्स हैं वो बतानी चाहिए थी। क्या आप ऐसा नहीं मानते हो कि आपको ऐसा करना चाहिए था?
Our instructor at the other camp always used to you know, अब वो कह रहा है कि हमारा जो इंस्ट्रक्टर था दूसरे कैंप में वो हमेशा ऐसा ही किया करता था, वो जो फाइव उसकी करेक्टरिस्टिक्स थी उससे इस चीज़ की शुरुआत किया करता था। In the silence that followed, silence that followed का मतलब उसके बाद एक चुप्पी छा गई, वहाँ पे सन्नाटा छा गया। इतना सन्नाटा क्यों है भाई? तो in the silence that followed, उसके बाद एक चुप्पी छा गई, वहाँ पर शांति छा गई। A dark flush stained, stained का मतलब क्या होता है? निशान आ जाना, धब्बे आ जाना, ठीक है। और टेन का मतलब क्या होता है? जो पीला भूरा रंग होता है वो टेन होता है, टी ए एन होता है, ठीक है। तो वो टेन, टेन होता है। तो a dark flush stained the tan of the corporal's face, corporal का जो चेहरा है, तो यहाँ पर वो कह रहा है कि उस समय कॉर्पोरल इतना ज़्यादा गुस्सा हो गया था कि गुस्से से उसका जो पीला भूरा रंग था उसके चेहरे का वो भी लाल हो गया था, यानी कि उसकी चमड़ी जो थी पीले भूरे रंग की थी वो लाल हो गई थी, क्योंकि ही वॉज एक्सट्रीमली एंग्री, वो बहुत ज़्यादा गुस्से में हो गया था। Here he said at last, तो वो अंत में क्या कहता है, you give this lecture, एक काम करो तुम ये लेक्चर दो, ठीक है ना। मान लीजिए कोई टीचर पढ़ा रहा है और कोई बच्चा ज़्यादा स्मार्ट बन रहा है और वो उस बच्चे को फिर टीचर कहता है एक काम कर तू ही टीचर बन जा, ला मैं तो साइड में खड़ा होता हूँ, तुम ही पढ़ाओ, चलो आ जाओ आगे आ जाओ। तो यही कहानी इसके साथ होगी। ये ट्रेनर था टर्नबुल और वो ट्रेनी था, ट्रेनी उसे समझा रहा है कि आपको कैसे पढ़ाना चाहिए, क्या बताना चाहिए हमें स्टार्टिंग में। तो वो कह रहा है कि एक काम कर बेटा तू ही आ गया, अब तू ही बता, चल हम तो साइड में बैठते हैं। You give this lecture as if afraid to say any more, मानो कि टर्नबुल था कुछ और कहने से डर रहा था, मतलब वो और आगे कुछ बताने से डर रहा था, ऐसा ऐसा आ रहा था इन सब के माइंड में उस समय। ही टॉस्ड द ग्रेनेड, टॉस का मतलब उछालना होता है, जैसे आप कहते हैं ना टॉस कर लेते हैं, तो टॉस का मतलब उछालना ही होता है। तो उसने उछाल दिया किसको, ग्रेनेड को, कहीं फट ना जाए। तो ही tossed the grenade to the professor, उसने जो ग्रेनेड थी वो प्रोफेसर की तरफ उछाल दी, यानी कि उसकी तरफ वो फेंक दी लापरवाही से, चल चल पकड़ी से और अब बता इसके बारे में, हो जा बेटा शुरू हो जा बता। क्वाइट अनएबेस्ड, अनएबेस्ड का मतलब होता बिना शर्मिंदा हुए, तो बिल्कुल बिना किसी शर्मिंदगी के, बिना कोई किसी झिझक के। Private Quelch climbed up to his feet, climbed up to his feet का मतलब अपने पैरों पर खड़ा होना। प्राइवेट क्वेल्च बिना शर्मिंदा हुए अपने पैरों पर खड़ा हुआ। And with the air, air का मतलब हाव भाव, of a man coming into the coming into his birth right, gave us an unexception an unexceptionable lecture on the grenade. तो इस चीज़ को आप समझें एक बार कि ये जो बात है कि यहाँ से एक बार हम समझेंगे, with the air of a man coming into his birthright, इसका मतलब ये होता है कि किसी भी बात पर जन्मसिद्ध अधिकार रखने वाले व्यक्ति की तरह, यानी कि किसी भी पॉइंट पे, किसी भी बात पे, जैसे आपको ये लगता है कि यहाँ पर तो मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, तो इसी एक फीलिंग के साथ जो प्राइवेट क्वेल्च है वो अपने पैरों पर खड़ा होता है बिना शर्मिंदगी के भाव के साथ, और उसके बाद उसने एक अनएक्सेप्शनेबल, मतलब दैट कांट बी क्रिटिसाइज्ड, ऐसा एक लेक्चर उसने दिया जिसकी आलोचना नहीं हो सकती थी, यानी कि आलोचना से मुक्त एक लेक्चर उसने दिया ऑन द ग्रेनेड, मीन्स एक आउटस्टैंडिंग लेक्चर उसने दिया जिसको कंडेम करना, क्रिटिसाइज करना किसी के बस में नहीं था। तो यानी कि उसने बहुत अच्छे से उस चीज़ को एक्सप्लेन किया। The squad listened in a cowed horrified kind of silence. अब यहाँ पर देखिए स्क्वाड का मतलब क्या है? स्क्वाड का मतलब है वो जो सिपाही लोग थे, वो जो ट्रेनीज थे, वो लिसन्ड, उन्होंने सुना, in a cowed horrified kind of silence. Cowed का मतलब क्या होता है? भयभीत। हॉरिफाइड का मतलब भी वही डरा हुआ भयभीत होता है, काइंड ऑफ साइलेंस। तो बिल्कुल एक ऐसी चुप्पी के साथ उन्होंने उस चीज़ को सुना, उस लेक्चर को सुना, जैसे कि भयभीत या डरे, डर, कोई डर करके सुनता है। Corporal Turnbull stood and watched, वो भी खड़ा हुआ और देखता रहा। इम्पैसिव का मतलब होता है शांत, except for a searching intentness of gaze. Gaze का मतलब भी क्या होता है? देखना ही होता है। तो यहाँ पर देखिए searching intentness, intentness of gaze का मतलब क्या है? तीक्ष्ण जिज्ञासापूर्ण दृष्टि से। तो ये जो था कॉर्पोरल टर्नबुल था, ये तीक्ष्ण जिज्ञासापूर्ण दृष्टि से उसको देखता रहा, उसके लेक्चर को सुनता रहा, बिल्कुल भाव शून्य होकर के, शांत होकर के, इम्पैसिव होकर के, क्योंकि इसके पास कोई दूसरा चारा नहीं था। और वो लेक्चर भी बड़ा शानदार, एक आउटस्टैंडिंग लेक्चर दे रहा था। When the lecture was finished, और जब लेक्चर ख़त्म हुआ, ही सेड, उसने कहा, थैंक यू प्राइवेट क्वेल्च, धन्यवाद private Quelch. Fall in, fall in का मतलब होता है खड़े हो जाना। विद अदर्स नाउ, अब एक काम करो, लेक्चर तुमने बड़ा अच्छा दिया, बढ़िया दिया, थैंक यू, अब बेटा एक काम करो, लाइन में खड़े हो जाओ सबके साथ। He did not speak again until we had fallen in. Fallen in का मतलब खड़े होना, तो ही डिड नॉट स्पीक इसका मतलब है कि टर्नबुल कुछ नहीं बोला, अनटिल अगेन दोबारा, until we had fallen in, जब तक कि हम लाइन में खड़े नहीं हो गए, and were waiting to be dismissed, और इस चीज़ का हम वेट ना करते रहे कि अब कब ये डिसमिस हो, कब हमें यहाँ से भेजा जाए। Then he address to us, और उसके बाद वो बोला, अब क्या बोलता है देखते हैं। As some of you may have heard, जैसा कि आप में से कुछ लोगों ने सुना होगा, ही बिगेन डेलिबरेटली, उसने सावधानी से कहना शुरू किया। The platoon officer had asked me to nominate one of you, जो प्लाटून ऑफिसर है उन्होंने मुझे कहा है कि मैं आप लोगों में से एक बंदे को नॉमिनेट करूं, मनोनीत करूं, और आगे डैश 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 है, लेकिन ये नहीं बताया गया कि फॉर किस चीज़ के लिए। अब थोड़ा सा समझे आगे। ही पॉज्ड, तो यहाँ पर नैरेटर कह रहे हैं उस इतना कहने के बाद, यानी कि फॉर कहने के बाद आगे बताया नहीं किसके लिए, वो रुक गई। ही पॉज्ड, वो रुक गए। एंड लुक्ड लिंगरिंगली, लिंगरिंगली का मतलब होता है कि जैसे धीरे से, ठीक है, लिंगरिंगली का मतलब क्या होता है, धीरे से अप एंड डाउन। तो उन्होंने लुक किया, देखा, धीरे से ऊपर और नीचे देखा। The ranks, ranks का मतलब जो कतार, लाइंस थी, रोज थी जो हमारी, उनकी तरफ, यानी कि जहाँ पर हम ट्रेनीज खड़े हुए थे। एज if मानो सीकिंग, जैसे कि वो तलाश रहे हो, ढूंढ रहे हो, अनुरोध कर रहे हो फाइनल कंफर्मेशन का ऑफ अ डिसीजन, यानी कि ऐसा लग रहा था जैसे जिस तरीके से वो धीरे से ऊपर नीचे इधर उधर देख रहे थे हमारी लाइंस की तरफ, कि जैसे वो हमसे फाइनल कंफर्मेशन चाह रहे हों किसी डिसीजन को लेकर के, कि उनको कोई निर्णय करना था और वो हमसे उस कन्फर्म उसको उसको कंफर्म करना चाह रहे हों। So this was the great moment, तो ये एक बहुत अच्छा ग्रेट मोमेंट था, अच्छा पल था, ये शानदार पल था। Most of us could not help glancing, देखो can not help, could not help का मतलब होता है जिस काम को आप किए बिना नहीं रह सकते, ठीक है। जैसे आप कह सकते हैं I can not help laughing, मैं हंसे बिना नहीं रह सकता। I couldn't help laughing, मैं अपनी हंसी नहीं रोक पाया। तो most of us could not help glancing, glance का मतलब देखना होता है, एट प्राइवेट क्वेल्स। तो जब ये कहानी पूरी चल रही थी तो यहाँ पर नैरेटर कह रहा है कि हम में से, मोस्ट ऑफ अस, हम में से ज़्यादातर जो लोग थे वो अपने आप को नहीं रोक पाए प्राइवेट क्वेल्स की तरफ देखने से, यानी कि उसके बाद इन्होंने क्या किया, प्राइवेट क्वेल्स की तरफ देखा, ये अपने आप को रोक ही नहीं पाई उसके ऊपर एक दृष्टि डाले बिना। We stood, sorry who stood, जो खड़ा हुआ था, रिजिडली टू अटेंशन, बिल्कुल सावधान होकर के, एंड स्टेयर्ड स्ट्रेट, और जो देख रहा था टकटकी लगा करके, in front of him, in front of him का मतलब उसकी तरफ, किसकी तरफ, टर्नबुल की तरफ, विद एन एक्सप्रेशन, एक भाव के साथ, of self conscious innocence. Self conscious innocence का मतलब है संकोची निष्कपटता के साथ। तो संकोची निष्कपटता के साथ, इस भाव के साथ, इस फीलिंग के साथ, एक्सप्रेशन के साथ वो किसकी तरफ देख रहा था, वो देख रहा था टर्नबुल की तरफ, और उस समय हम लोग जो थे, और बिल्कुल सावधान खड़ा हुआ था, तो हम में से ज़्यादातर लोग जो थे वो अपने आप को नहीं रोक पाए प्राइवेट क्वेल्च की तरफ देखने से। अब देखिए यहाँ पर वो बात हो गई थी फोर के बाद डैश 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 आ गया था, अब वो डैश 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 आगे यहाँ पर फिर शुरू हो रहा है। देखिए four permanent cook house duties, क्योंकि इतनी बीच में वो पोज कर गया था, वो कुछ बोला नहीं था, और उस पोज जब ये सारे वो अपनी बात को रोक रोक लेता तो उसके बीच की जो जो वहाँ के हालात थे उसके बारे में नैरेटर ने यहाँ पर बताया है और आगे इस बात को कनेक्ट किया है कि four permanent cook house duties nominate किस लिए करना था किसी बंदे को उनमें से, परमानेंट कुक हाउस ड्यूटीज़, यानी कि रसोई घर में किसी बंदे की ड्यूटी लगानी थी, रसोई घर का इंचार्ज बनाना था किसी को। I have decided that Private Quelch is just the man. Just the man का मतलब होता है मात्र यही एक आदमी है, यही एक अकेला बंदा है। तो I have decided that Private Quelch is just the man for the job. तो फिर वो कहता है कि भाई मैंने निर्णय कर लिया है, मैंने डिसीजन ले लिया है कि इस काम के लिए एकमात्र ही बंदा है और जिसका नाम है प्राइवेट क्वेल्च। तो ये रिवेंज ले रहा है, एक्चुअली में बदला ले रहा है यहाँ पे। प्राइवेट क्वेल्च जिस तरीके से अपने डोमिनेट करना चाह रहा था सभी लोगों को, और वो करता चला आ रहा था और बार बार कर रहा था, इसीलिए कहते हैं एक्सेस इज ऑलवेज बैड. अति है ना वो हर चीज़ की बुरी होती है। अब इसने अति कर दी थी और यही कहानी, यही एक वजह रही, यही एक बात रही कि अब इसके हालात क्या हो गए हैं, इसको कुक हाउस का इंचार्ज यानी कि इसको बना दिया गया है, रसोई घर का इंचार्ज इसको बना बनाने की तैयारी चल रही है, डिसीजन ले लिया गया है किसके द्वारा, टर्नबुल के द्वारा। तो I have decided that Private Quelch is just the man for the job. तो कहता है कि मैंने निर्णय ले लिया है इस इस काम के लिए मात्र एक ही बंदा है और उसका नाम है प्राइवेट क्वेल्च। ऑफ कोर्स निसंदेह it was a joke for days afterwards. और वो नैरेटर कह रहा है कि भाई उसके उसके बाद तो फिर ये एक जोक सा बन गया, यानी कि बार बार इसी बात को लोग एक दूसरे से करते रहे एक जोक की तरह। A joke and a joy to all of us, ये जोक भी था और हम सबके लिए खुशी की बात भी थी, क्योंकि everybody was sick of Private Quelch because of his dominating nature nature sorry. I remember though, मुझे याद है हालांकि, my friend Trower and I were talking about it a few days later. कह रहा है कि मुझे याद है हालांकि कुछ दिन के बाद मैं मैं और मेरा जो दोस्त था, फ्रेंड था ट्रोवर, हम लोग बात कर रहे थे कुछ दिनों के बाद, बात कर रहे थे एक दूसरे के साथ, और बात करते करते ये क्या कर रहे थे या क्या करते करते ये बात कर रहे थे, we were returning from the canteen to our own hut. तो कह रहा कि हम लोग कैंटीन से अपने बैरक में आ रहे थे और हम एक दूसरे से बात कर रहे थे। वेल खैर, Trower remarked as we passed the cook house, और कह रहा कि जब हम कुक हाउस के नज़दीक से गुजरे तो ट्रोवर ने कहा, I reckon, मैं अनुमान लगा रहा हूँ, I guess that geezer's had, geyser का मतलब यहाँ पर है वो एक अद्भुत आदमी, यानी कि स्ट्रेंज पर्सन। कौन? प्राइवेट क्वेल्च, जो उस कुक हाउस में काम कर, कर रहा था। हैड इज गॉब, गॉब का मतलब मुंह, mouth, stopped for a bit. अब तो उसका जो माउथ है थोड़ा बहुत बंद हो गया होगा, कुछ दिन के लिए बंद हो गया होगा, यानी कि उसका जो मुंह है अब कुछ दिन के लिए बंद हो गया। आ, ये क्वेश्चन टैग लगाया गया लास्ट में, क्या मैं सही कह रहा हूँ, क्या मैं सही कह रहा हूँ? तो वो ट्रॉवर जो है नैरेटर को कहता है कि अब मैं अंदाज़ा लगा रहा हूँ कि कुछ दिन के लिए सही, लेकिन चलो इसका मुंह कुछ दिन के लिए तो बंद हो गया होगा, सही कह रहा हूँ ना मैं? I did not answer, मैंने कोई आंसर नहीं दिया, कोई जवाब नहीं दिया। But took his arm and pointed to the cook house, लेकिन मैंने उसकी बाजू पकड़ी और कुक हाउस की तरफ इशारा किया। Through the open door we could see the three cooks standing against the wall as if at bay. At bay का मतलब होता है निराशापूर्ण स्थिति में घिरे होना। एट बे एक इडियम है ये, बिल्कुल जब आप डिजेक्शन में होते हैं, ठीक है, यू आर सराउंडेड, जब आप घिरे हुए होते हैं एक ऐसी स्थिति में, एक ऐसी सिचुएशन में जो डिजेक्शन से भरी पड़ी है, तो वो एट बे कहलाता है। Through the open door we could see the three cooks standing against the wall. तो कह रहा है कि वो दरवाज़ा खुला हुआ था और उस खुले दरवाजे में से हम लोग देख सकते थे कि जो तीन कुक्स थे, रसोइये थे, वो खड़े हुए थे दीवार का सहारा लेकर के, एज if मानो एट बे, जैसे कि वो निराशा से, निराशा, एक निराशपूर्ण स्थिति से वो घिरे हुए हों। एंड फ्रॉम विद इन, और फ्रॉम विद इन का अंदर से, came the monotonous beat, beat का मतलब आवाज़, वॉइस, और एक बड़ी निराशा भरी आवाज़ आई अंदर से। मोनोटोनस का मतलब निराश। Beat of a familiar voice, एक परिचित आवाज़ की, यानी कि एक अंदर से एक निराशा भरी परिचित आवाज़ आई, और वो क्या थी? रियली, अब परिचित आवाज़, फैमिलियर वॉइस का मतलब है प्राइवेट क्वेल्च बोल रहा था, ये लोग तो बाहर खड़े थे, ठीक है, they were standing outside but a voice was coming from inside and that voice was of the private Quelch, वो प्राइवेट क्वेल्च की थी। So what he was saying to others, दूसरों को क्या कह रहा था वो? Let's get to know. Really, वास्तव में I must protest against this abominably, abominably का मतलब था घृणित, बेकार। तो I must protest against, unpleasant आप कह सकते हैं, I must protest against this abominably unscientific and unhygienic method of peeling potatoes. Peeling का मतलब छीलना। कह रहा कि भाई मुझे विरोध करना पड़ेगा, ठीक है, मुझे विरोध करना पड़ेगा, विरोध जताना पड़ेगा अपना। ये जो घृणित और ये अवैज्ञानिक और ये जो अस्वस्थ तरीका है आलू छीलने का, इसका मुझे प्रोटेस्ट, मुझे विरोध करना पड़ेगा।
I need only draw your attention to the sheer waste of vitamin values, कि विटामिन वैल्यूज़ कह रहा है कि मैं तो आपका ध्यान सिर्फ जो सरासर जो वेस्टेज हो रही है विटामिन वैल्यूज़ की उसकी तरफ आपका ध्यान खींचना चाहता हूँ। ये आवाज़ अंदर से आती है और उसके बाद ये कहता है वी फ्लैड। फ्ली का मतलब होता है नौ दो ग्यारह हो जाना, निकल जाना, उड़ जाना वहाँ से, ठीक है, निकल लेना वहाँ से। तो ये कह रहा कि वी फ्लैड, उसके बाद हम लोग तो वहाँ से निकल गए, वहाँ से चले गए। तो ये एक चैप्टर था प्राइवेट क्वेल्च के बारे में। तो देखिए private Quelch, however he was very intelligent but he had a dominating nature, that's really very bad. Doesn't matter how much knowledge you possess, but you must never have that kind of nature that is possessed by Private Quelch, because जो डोमिनेंस होता है वो ठीक नहीं माना, that is not considered good, कभी भी उसको अच्छा नहीं माना जाता है। आप देखिए ही वॉज डैम इंटेलिजेंट, बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट था, but ultimately he was made the cook house, uh, in-charge, ठीक है, कुक हाउस इंचार्ज उसे बना दिया गया। तो आपकी इंटेलिजेंसी जो अगर सही दिशा में नहीं जा रही है तो उसका रिजल्ट तो फिर ऐसा ही आएगा। तो चलिए कोई बात नहीं है, एक, अ, मैसेज I think आपने इससे गेट किया होगा और होप कि आपको ये चैप्टर समझ में आएगा, सॉरी आ गया होगा। तो चलिए बच्चों मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में नेक्स्ट वीडियो के साथ, और तब तक के लिए नमस्ते, bye bye, see you again in the next video. और आप लोग जो हैं चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर दीजिए, शेयर कीजिए if, if you like it. Okay, thank you very much for watching this video.